लास्ट वीडियो के अंदर हमने देखा था अगर कोई भी आ, कोई भी हमारे पास मीडियम है, डेंसर मीडियम है, उसके ऊपर कोई लाइट अन अनपोलराइज्ड लाइट या ऑर्डिनरी लाइट फॉल होती है, वो भी Brewster's एंगल पे आईपी या फिर पोलराइजिंग एंगल के ऊपर, then जो रे रिफ्लेक्ट होगी और जो रे रिफ्रैक्ट <clears throat> जो रे रिफ्लेक्ट होगी और जो रिफ्रैक्ट होगी उन दोनों के बीच में 90 डिग्री का एंगल होता है, है ना। उन दोनों के बीच में 90 डिग्री का एंगल होता है। नो डाउट जो रे होगी वो रिफ्लेक्ट होगी वो प्लेन पोलराइज्ड होगी और जो रिफ्रैक्ट होगी वो, वो पार्शली पोलराइज्ड। आप इसको ट्रांसमिशन भी कह सकते हो। जो लाइट ट्रांसमिटेड होगी वो प्लेन पोलराइज्ड नहीं होगी, वो पार्शली पोलराइज्ड होगी, पर जो रिफ्लेक्ट होगी वो तो कम्प्लीटली पोलराइज्ड होगी, क्योंकि एंगल ही हमने पोलराइजिंग एंगल चूज़ किया। तो लास्ट टाइम हमने डिस्कस किया था जब भी कोई ऑर्डिनरी रे या Brewster's एंगल या पोलराइजिंग एंगल के ऊपर इंसिडेंस होते हैं किसी डेंसर मीडियम के ऊपर, then the reflected light is completely plane polarised. तो इसके अंदर जो reflected और रिफ्लेक्टेड बीम है वो 90 डिग्री अपार्ट होता है, तो नॉर्मल होता है, ये प्रूव करना है हमने। ओके, तो ये वाला एंगल क्या होगा, पोलराइजिंग एंगल, ये क्या होगा R. Let I P be polarising angle, इसको या फिर और Brewster's एंगल भी कहते हैं। यह R is refraction, that is refraction angle of refraction, and mu, let mu be refractive index of medium. अब नाउ लास्ट टाइम डिस्कस किया था हमने अकॉर्डिंग टू Brewster's Law क्या होता है, tangent of polarising angle is equal to refractive index of the medium. इसको ऐसे भी लिख सकते हैं हम टेंजेंट आईपी, और टेन क्या होता है, साइन बाय कोसाइन। इसको दे देंगे फर्स्ट इक्वेशन। ये तो सिंपल डेफिनेशन लगा, यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है। एक और लॉ भी पता है, by by Snell's law of reflection. क्या होता है Snell's law of reflection? By the Snell's law of reflection mu equal to sine of incidence by cosine of R, sorry by sine of. Snell's law क्या कहता है, refractive index mu equal to sine of incidence angle by transmitted angle R, ठीक है ना। ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी कहते हैं इसको, by the angle of reflection और by angle of refraction, that is equation number two. अब इक्वेटिंग वन एंड टू, From 1 and 2 sine IP by cosine IP equal to sine IP by sine R. It means sine R equal to cosine IP, क्योंकि sine IP sine IP cancel है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो जाएगी। अब implies sine R that is sine 90 degree minus IP, क्योंकि हमें पता है sine 90 degree minus theta is equal to cosine theta. ये सभी को पता है sine 90 minus theta equal to cosine theta, तो sine 90 minus theta is cosine theta आ जाएगा। इम्प्लाइज, अब इन दोनों को आफ्टर सिंप्लीफिकेशन आ जाता है R equal to 90 degree minus I P implies I P plus R equal to 90 degree. That is a required result. Polarizing angle plus angle of refraction 90 degree है, पोलराइजिंग एंगल 90 डिग्री है, ये भी 90 डिग्री है, hence prove that is 90 degree. क्योंकि आपको पता है अगर ये दो 90 डिग्री आ गए तो ऑब्वियस है ये भी 90 डिग्री ही होगा, क्योंकि ये दो 90 डिग्री तो ये, क्योंकि एक लाइन पर 180 डिग्री का सम होता है, ये दोनों 90 डिग्री आ गए तो क्या बचा ये, ये तो ऑब्वियस 90 डिग्री है, यही 90, देखो ना एक लाइन पर 180 डिग्री सम होता है, ये दोनों 90 डिग्री है तो ये भी 90 डिग्री है, तो टोटल 180 का सम हो गया। और hence that is polarizing angle and reflected, reflected angle, reflected angle is 90 degree. It means therefore both reflected and refracted beams are normal to each other. तो ये कई बार पूछ लिया जाता है, इकट्ठे पूछा जाता है ये, आपने इसको भी अच्छे से पढ़ लेना है। Thank you.